नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे और आपके YouTube channel GK tips by Mahendra Bugaliya पर। आज अपन इस क्लास के अंदर जो राजस्थान के आयोग है उन पर चर्चा करेंगे। राजस्थान के जितने भी प्रमुख आयोग है उन सब पर अपन विशेष चर्चा करेंगे, जिसके अंदर जैसे राजस्थान का लोक आयोग हो गया, ठीक है, राजस्थान का लोक सेवा आयोग हो गया, मानवाधिकार आयोग हो गया, सूचना आयोग हो गया, सारे आयोगों के बारे में अपन इस क्लास के अंदर चर्चा करेंगे, बहुत ही डिटेल में चर्चा करेंगे। आप इस चैनल पर नए हो तो मैं आपको सबसे पहले एक चीज़ बताता हूँ, आप इस चैनल को ओपन कीजिए और इस चैनल में क्या क्या कंटेंट है उसको आप एक बार देखना जरूर। जब आप देखोगे तो पाओगे कि ऐसे ही वीडियो है, उसके अंदर आपको पिछले छः महीने का करंट अफेयर ले लो, फ्लैगशिप योजनाएं ले लो, बजट का एक अलग से वीडियो मिलेगा। इसके अलावा जो भी Rajasthan polity, Rajasthan geography, art culture, history, इन सब के एक एक टॉपिक को मैंने ऐसे ही डिस्कस किया है। मैं टॉपिक लेता हूँ, टॉपिक का नाम लिखता हूँ, उसके अंदर जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सारी वहाँ उस पीडीएफ के अंदर लिखता हूँ और उस पीडीएफ को अच्छे से एक्सप्लेन करा के क्लास को कंप्लीट कर देता हूँ। बहुत ही शानदार शानदार वीडियो, जिनके भी सामने एग्जाम है वो रिवीजन करना चाहते हो तो रिवीजन के लिए इससे बेस्ट यूट्यूब पर आपको कोई चैनल नहीं मिलेगा। बस आपसे मुझे एक शिकायत है, शिकायत ये है कि आप क्लास को देखते हो, पूरा देखते हो, लेकिन आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, वीडियो को लाइक नहीं करते हो, अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं करते हो और कमेंट नहीं करते हो। तो मेरी आपसे गुजारिश रहेगी कि मैं आपको इतना शानदार कंटेंट बहुत ही ईजी गोइंग तरीके से पेश कर रहा हूँ, तो आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। आपको ये पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आप Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर ले, वहां पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। चलिए आज की क्लास को अपन बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। पहला आयोग पढ़ेंगे राजस्थान लोक सेवा आयोग, जिसको अपन आरपीएससी बोलते हैं, उसके बारे में चर्चा करेंगे कि राजस्थान लोक सेवा आयोग आखिर में है क्या। ठीक है, चलिए राज्य लोक सेवा आयोग का उल्लेख, जो प्रत्येक राज्य के अंदर एक लोक सेवा आयोग होगा उसका उल्लेख संविधान के भाग चौदह में अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह से तीन सौ तेईस के बीच में मिलता है। ठीक है, तो अपना भी ये राज्य का लोक सेवा आयोग है, राजस्थान लोक सेवा आयोग आरपीएससी, तो इसका उल्लेख भी संविधान के भाग चौदह में अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह से लेकर अनुच्छेद दो सौ तेईस के बीच में। तो आपको सबसे पहले चीज यही ध्यान रखनी है कि जो राज्य लोक सेवा आयोग होता है उसका उल्लेख संविधान के भाग चौदह में अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह से लेकर तीन सौ तेईस के बीच होता है। ठीक है, लोक सेवा आयोग का जो अध्यक्ष होता है उसकी नियुक्ति अनुच्छेद तीन सौ सोलह के तहत राज्यपाल करता है। ठीक है, तो नियुक्ति कौन करता है? अनुच्छेद तीन सौ सोलह के तहत राज्यपाल करता है। ठीक है, राजस्थान लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य कौन थी? तो राजस्थान लोक सेवा आयोग की प्रथम महिला सदस्य कांता कथूरिया थी। आपको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, पूछ सकते हैं एग्जाम के अंदर के जो आरपीएससी उसकी प्रथम महिला सदस्य कौन थी? तो कांता कथूरिया थी। राजस्थान लोक सेवा आयोग की दूसरी महिला सदस्य कमला भील थी। ठीक है, ये भी बैकवर्ड इलाके से आती है और तो आपको ध्यान रखना है राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा दूसरी महिला सदस्य कौन थी? कमला भील थी। इनकी नियुक्ति कौन करता है? राज्यपाल करता है। और पद से हटाता कौन है? राष्ट्रपति हटाता है। ये एक इसमें पेच है, इसलिए आप ध्यान रखोगे जो आरपीएससी के सदस्य या अध्यक्ष होते हैं उनकी नियुक्ति तो राज्यपाल करता है, लेकिन अगर उनको वहां से पद से हटाना हो तो वो राष्ट्रपति हटाता है। ठीक है, तो नियुक्ति राज्यपाल करता है, पद से हटाता कौन है? राष्ट्रपति हटाता है। ध्यान रखना है, कॉम्प्लिकेटेड है, भूलना नहीं है। राज्यपाल अध्यक्ष व सदस्यों को निलंबित कर सकता है। राज्यपाल वो अध्यक्ष और सदस्यों को निलंबित कर सकता है, लेकिन पद से हटाने के लिए राष्ट्रपति ही हटा सकता है उनको। ठीक है, और उनकी नियुक्ति राज्यपाल करता है। ठीक है, और प्रथम महिला सदस्य कौन थी लोकसभा लोक सेवा आयोग की? तो कांता कथूरिया थी। राजस्थान लोक सेवा आयोग की दूसरी महिला सदस्य कौन थी? तो कमला भील थी। ठीक है, इनकी नियुक्ति से रिलेटेड है वो अनुच्छेद तीन सौ सोलह में मिलती है, नियुक्ति राज्यपाल करता है। ठीक है, और राज्य लोक सेवा आयोग का उल्लेख है संविधान के भाग चौदह में अनुच्छेद तीन सौ पंद्रह से लेकर अनुच्छेद तीन सौ तेईस तक किया गया है, ठीक है। सबसे मेन चीज है कि ज्यादातर अपन जहां पढ़ते हैं वहां पदावधि पांच वर्ष की होती है, लेकिन जो आरपीएससी होती है, राजस्थान लोक सेवा आयोग या जो भी राज्य के लोक सेवा आयोग है, उनकी पदावधि कितनी होती है, छह वर्ष या बासठ वर्ष की आयु तक। यानी अगर बासठ वर्ष आदमी की आयु है और छह वर्ष का उनका कार्यकाल होता है, बासठ वर्ष से अधिक होता ही उसको पद से हटा दिया जाता है, ठीक है। तो छह वर्ष की अवधि या बासठ वर्ष तक आयु, ठीक है। सेवा शर्तें कहाँ लिखी हुई है, तो अनुच्छेद तीन सौ अठारह के अंदर इनकी सेवा और शर्तों का उल्लेख किया गया है। राज्य लोक सेवा आयोग के कार्य अनुच्छेद तीन सौ बीस में मिलते हैं, यानी राज्य लोक सेवा आयोग क्या क्या कार्य करेंगे उसका उल्लेख अनुच्छेद तीन सौ बीस में मिलता है। राज्य लोक सेवा आयोग अपनी रिपोर्ट कौन से अनुच्छेद के तहत देता है, तीन सौ तेईस अनुच्छेद के तहत देता है और राज्यपाल को सौंपता है। ये इंपॉर्टेंट है, अनुच्छेद से ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि जो राज्य लोक सेवा आयोग है वो अपनी रिपोर्ट किसको सौंपता है, तो राज्यपाल को सौंपता है अनुच्छेद तीन सौ तेईस के तहत, ठीक है। आगे चलते हैं। संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। अगर संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग की बात की जाए ना, संयुक्त राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की बात की जाए तो वो करते हैं राष्ट्रपति। सर्वाधिक कार्यकाल तक जो राजस्थान के अंदर लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन रहे हैं, D S Tiwari. D S Tiwari और सर्वाधिक कार्यकाल के जो लोक सेवा आयुक्त रहे हैं, ठीक है, आयोग के अध्यक्ष रहे हैं। न्यूनतम कार्यकाल किनका रहा है, तो फूल सिंह यादव का। न्यूनतम कार्यकाल किसका रहा है, फूल सिंह यादव का न्यूनतम कार्यकाल रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे क्या है, राजस्थान लोक सेवा आयोग अध्यादेश प्रभाव से आया 20 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास। 20 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को एक अध्यादेश जारी किया था और उसी के तहत राजस्थान लोक सेवा आयोग लाया गया था। इसकी स्थापना कब हुई, राजस्थान लोक सेवा आयोग की स्थापना पूछी जा सकती है, क्योंकि दिसंबर के करंट अफेयर में भी मैंने आपको 22 दिसंबर का जब करंट अफेयर पढ़ाया था तब मैंने बताया था कि आज अब राजस्थान लोक सेवा आयोग का स्थापना दिवस मनाया गया। तो ध्यान रखना है, स्थापना दिवस कब है, बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास को राजस्थान लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी, ठीक है। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास इंपॉर्टेंट डेट है, याद रखना। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनपचास को राजस्थान लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई है। राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष एस के घोष हैं, ठीक है, ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। एस के घोष राजस्थान लोक सेवा आयोग के प्रथम अध्यक्ष है। जो भी आप आयोग पढ़ोगे उसके अंदर आपको एक तो उनकी स्थापना कब हुई है, एक उनके प्रथम अध्यक्ष कौन है, वर्तमान अध्यक्ष कौन है, कार्यकाल क्या है और उसकी संरचना क्या है। बस ये चार टॉपिक से अलावा बाकी कहीं से कोई क्वेश्चन आता नहीं है। ज्यादा से ज्यादा पूछे तो उनकी नियुक्ति कौन करता है, पद से कौन हटाता है, ये पांच चीजें आप सारे आयोग के बारे में पढ़ लो तो पांच आयोग होंगे, एक आयोग की पांच चीजें बताइए तो पच्चीस चीजें पढ़ लो, एक दो क्वेश्चन उड़ा दोगे, ठीक है। आगे क्या, सदस्य, प्रथम लोक सेवा आयोग के सदस्य कौन कौन थे, तो देवी शंकर तिवारी और एन आर चंदोडकर थे, ठीक है। तो ध्यान रखना दोनों का नाम। राजस्थान लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करता है, ये पहले वाली चीजें मैंने आपको वापस रिपीट हो गई। यहाँ पर राजस्थान राज्यपाल रघुकुल तिलक राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य भी रहे, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है इसके अंदर, समझना फैक्ट को। राजस्थान के राज्यपाल थे रघुकुल तिलक और राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य भी रह चुके हैं, ठीक है। तो दोनों पद उन्होंने सुशोभित किए हैं, एक तो राजस्थान के राज्यपाल का पद और दूसरा राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्य का पद, ठीक है। वर्तमान अध्यक्ष कौन है, संजय कुमार सत्रिय हैं। आरपीएससी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, संजय कुमार सत्रिय हैं। एक अध्यक्ष वे सात सदस्य दो हज़ार ग्यारह से, इसका स्ट्रक्चर कैसा है, आरपीएससी का स्ट्रक्चर दो हज़ार ग्यारह से कैसा है, इसके अंदर एक अध्यक्ष होता है और उसके नीचे सात सदस्य होते हैं, ठीक है। अब पढ़ते हैं अगला आयोग, राजस्थान मानवाधिकार आयोग, ठीक है। ये भी एक इंपॉर्टेंट आयोग है, राजस्थान मानवाधिकार आयोग।
राजस्थान जो राज्य मानवाधिकार आयोग है उसका गठन कब हुआ था? 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को राजस्थान मानवाधिकार आयोग का गठन हुआ था। इसकी जो ये कार्य करना कब प्रारंभ किया इसने, तो 23 मार्च 2000 से। तो ध्यान रखना है, आयोग का गठन, राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन 18 जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को हो गया था, लेकिन इसने कार्य करना प्रारंभ किया था 23 मार्च 2000 से। राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन अठारह जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को हो गया था, कार्य करना प्रारंभ किया था तेईस मार्च दो हजार से। आयोग का मुख्य मुख्य कार्यालय वो जयपुर के अंदर है। राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्य कार्यालय जयपुर के अंदर है। आयोग में अध्यक्ष सहित कुल सदस्य एक अध्यक्ष और दो सदस्य होते हैं, ठीक है। तो ऐसी मानवाधिकार आयोग की जो स्ट्रक्चर होती है इसके अंदर एक तो अध्यक्ष हो गया और उसके नीचे दो सदस्य हो गए, ध्यान रखना है, ठीक है। हर आयोग का आपको स्ट्रक्चर याद होना चाहिए। अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है। छह सदस्य समिति की सिफारिश पर जिसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री होता है, ये एक इंपॉर्टेंट लाइन है। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का जब गठन किया जाता है, उनके सदस्यों का चुनाव किया जाता है, तो छह सदस्यीय एक समिति होती है, उसकी सिफारिश पर राज्यपाल उनकी नियुक्ति करता है। लेकिन उस समिति का अध्यक्ष आपको ध्यान रखना, अध्यक्ष सीएम होता है, मुख्यमंत्री होता है। आगे चलते हैं। राजस्थान में इस समिति में चार सदस्य हैं। राजस्थान के अंदर इस समिति के अंदर चार सदस्य हैं, जिसमें मुख्यमंत्री एक अध्यक्ष है। कौन सी समिति में? जो छह सदस्यीय समिति है जिसकी सिफारिश पर जो मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष या सदस्यों की नियुक्ति होती है राज्यपाल के कहने पर, ठीक है। तो उस समिति के अध्यक्ष के अंदर राजस्थान के अंदर उस समिति की स्ट्रक्चर कैसी है, तो राजस्थान में इस समिति के चार सदस्य हैं, जिसके अंदर मुख्यमंत्री अध्यक्ष है, विधानसभा का अध्यक्ष आता है, राज्य का गृह मंत्री आता है और विधानसभा में जो प्रतिपक्ष का नेता होता है वो आता है, ठीक है। तो ये चारों राजस्थान जो छह सदस्यीय समिति है उसको राजस्थान के अंदर चार सदस्य ही है। उसके अंदर एक मुख्यमंत्री है जो समिति के अध्यक्ष होते हैं, विधानसभा का अध्यक्ष है और राज्य का गृह मंत्री है और विधानसभा के विपक्ष के नेता हैं। कार्यकाल ध्यान रखना है इसका कार्यकाल कितना होता है, तो राज्य मानवाधिकार आयोग के सदस्य और अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष का होता है या सत्तर वर्ष की आयु जो भी पहले हो। अगर सत्तर वर्ष की आयु पहले होती है तो कार्यकाल वहीं समाप्त हो जाएगा, नहीं तो तीन वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु में जो भी पहले हो वो हो जाता है। अध्यक्ष व सदस्य अपना त्यागपत्र किसको देते हैं, तो त्यागपत्र राज्यपाल को देते हैं। किसको देते हैं? राज्यपाल को देते हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन होता है, तो सचिव होता है। जो सेक्रेटरी होता है वो राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्य कार्यकारी अधिकारी होता है। तो ध्यान रखना है, राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्य कार्यकारी अधिकारी सचिव होता है, सेक्रेटरी होता है, ठीक है। राज्य मानवाधिकार आयोग द्वारा प्रकाशित त्रैमासिक पत्रिका कौन सी है, तो मानवाधिकार संदेश। आपसे पूछ सकते हैं मानवाधिकार संदेश जो पत्रिका है वो किस आयोग के द्वारा प्रस्तुत की जाती है, तो राजस्थान मानवाधिकार आयोग के द्वारा प्रकाशित त्रैमासिक पत्रिका है मानवाधिकार संदेश। चलते हैं, निम्न शिकायतों पर कार्रवाई नहीं की जा सकती। अगर नीचे दी गई कोई भी शिकायत होती है तो उस पर कार्रवाई राज्य मानवाधिकार आयोग नहीं कर सकता है। कौन कौन सा नहीं कर सकता है? राज्य मानवाधिकार आयोग का यही एक पेज है, इसके अंदर पढ़ते हैं तो सबसे मुख्य चीज यही होती है कि ये किस किस पर कार्रवाई नहीं कर सकता, क्योंकि ये बहुत चीजों पर कार्रवाई कर सकता है, उनको पढ़ने मेरे हिसाब से कोई औचित्य नहीं है। किस किस पे नहीं कर सकता वो पढ़ लो आप, वो आपके लिए ज्यादा ईजी गोइंग होगा। मेरी क्लासों का सबसे अच्छा एक रूटीन ये होता है, मैं कोई भी चीज को ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं करता हूं। मैं ये नहीं बताना चाहता हूं कि मैं आपका टीचर हूं, मैं आपको सीधे सीधे दोस्त के रूप में ये बताना चाहता हूं कि सीधी सीधी ये चीजें आप सीधे सीधे इनको पढ़ लो, ठीक है।
कोई भी अगर मामला है न्यायालय के विचाराधीन चल रहा है, न्यायालय में विचाराधीन मामले पर कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकता राज्य मानवाधिकार आयोग। ऐसी शिकायत जो अस्पष्ट बिना नाम से की गई हो, अगर कोई ऐसी शिकायत है जो अस्पष्ट रूप से बिना किसी नामजद मुकदमा किया गया हो तो उस पर राज्य मानवाधिकार आयोग कोई भी एक्शन नहीं ले सकता। सेना से संबंधित कोई भी शिकायत तो उस पर राज्य मानवाधिकार आयोग नहीं बोल सकता। तो इन तीन मामलों में राज्य मानवाधिकार आयोग कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकता। एक तो कोई मामला अगर न्यायालय के विचाराधीन चल रहा है तो उस पर कोई कार्रवाई नहीं कर सकता। अगर ऐसी कोई शिकायत है जो स्पष्ट रूप से है या बिना किसी नाम से बिना नामजद की गई शिकायत है उस पर कुछ भी नहीं कर सकते। और सेना से संबंधित कोई भी शिकायत है उस पर राज्य मानवाधिकार आयोग कोई भी कार्रवाई नहीं कर सकता। आगे चलते हैं, राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? कांता कुमारी भटनागर, ठीक है। कांता कुमारी भटनागर राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष थे। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रख लेना। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो कांता कुमारी भटनागर थे। राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो गोपाल कृष्ण व्यास है। राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष गोपाल कृष्ण व्यास हैं। राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम अध्यक्ष कांता कुमारी भटनागर है। दोनों को ध्यान रखना है, ठीक है। राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान सदस्य कौन है? तो महेश गोयल व राम सिंह झाला। महेश गोयल और राम सिंह झाला राज्य मानवाधिकार आयोग के वर्तमान सदस्य हैं। तो ध्यान रखना है, वर्तमान अध्यक्ष गोपाल कृष्ण व्यास हैं, वर्तमान सदस्य महेश गोयल व राम सिंह झाला है। राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम कार्यवाहक अध्यक्ष अमर सिंह गोदारा रहे हैं। ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है कि राज्य मानवाधिकार आयोग के प्रथम कार्यवाहक अध्यक्ष आपसे पूछ सकते हैं, तो आपको बताना है अमर सिंह गोदारा रहा है। अब मैं आपको कुछ प्रमुख धाराएं बताऊंगा, ठीक है, जो मानवाधिकार आयोग है उसकी प्रमुख धाराएं बताऊंगा जिनको आप ध्यान रखोगे। मानव धारा 21 के अंदर राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया, तो आपको ध्यान रखना है धारा 21 के तहत राज्य मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया है। धारा 22 अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति, जब आपने किसी चीज का गठन किया तो उसके अंदर अध्यक्ष और सदस्य तो चाहिए, तो धारा 21 में गठन कर दिया, धारा 22 में लग, लगते ही उसके अध्यक्ष और उनकी नियुक्ति कर दी, ठीक है। धारा तेईस के अंदर सदस्यों को हटाया जाना, जब नियुक्ति कर दी कुछ गलत करेंगे उनको हटाना भी तो पड़ेगा, तो वो धारा तेईस में डाल दिया है, ठीक है। धारा चौबीस के अंदर कोई आदमी अगर मान लो कुछ नहीं करे उसको हटाना नहीं पड़े तो कितनी पदावधि होगी, वो धारा 24 के अंदर है। तो चारों धाराओं को याद रखोगे। धारा 21 के अंदर तो आयोग का गठन कर देंगे, धारा 22 के अंदर अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति कर देंगे, धारा 23 के अंदर उनको हटाने का प्रावधान दे देंगे, धारा 24 के अंदर उनकी पदावधि कितनी होगी उसका विवरण दे देंगे। अब चलते हैं धारा 25 पर। धारा 25 कुछ परिस्थितियों में सदस्य द्वारा अध्यक्ष के रूप में कार्य का निर्वहन। अगर ऐसी कोई परिस्थिति बन जाए जिसके अंदर अध्यक्ष अनुपस्थित है तो जो सदस्य होते हैं उनको अध्यक्ष के कार्यों का निर्वहन करने की जो शक्ति है वो धारा 25 के तहत प्रदान की गई है। धारा 26 में सदस्यों की सेवा शर्तें, सदस्यों की सेवा शर्तें क्या होगी, वेतन भत्ते क्या होगा, उसका जो विवरण है वो धारा छब्बीस में मिलता है। धारा सत्ताईस में राज्य आयोग के अधिकारी व अन्य कर्मचारियों का उल्लेख मिलता है। धारा अट्ठाईस में आयोग की वार्षिक जो विशेष रिपोर्ट है उसके चर्चा मिलती है। धारा अट्ठाईस के अंदर आयोग की वार्षिक एवं विशेष रिपोर्ट है उसके बारे में लिखा गया। धारा तैंतीस आयोग का वित्तीय स्वायत्तता, आयोग की वित्तीय स्वायत्तता का उल्लेख धारा तैंतीस के अंदर मिलता है, ध्यान रखना आप, ठीक है।
आगे चलते हैं, आगे क्या है, आगे कौन सा आयोग है? राजस्थान राज्य महिला आयोग, ठीक है, इंपॉर्टेंट आयोग है राजस्थान राज्य महिला आयोग। राजस्थान राज्य महिला आयोग की जो आयोग है उसका गठन कब हुआ था? तो 15 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को। राजस्थान राज्य महिला आयोग का गठन 15 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। राजस्थान राज्य महिला आयोग के जो गठन है वो 15 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था। इसका मुख्यालय जयपुर में रखा गया था, ठीक है। जैसे राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय जयपुर में, उसी तरह राज्य महिला आयोग का मुख्यालय भी जयपुर के अंदर है। एक अध्यक्ष, तीन सदस्य तथा एक सचिव। सदस्यों में से एक अनुसूचित जाति जनजाति की महिला, एक अन्य पिछड़ा वर्ग जाति की महिला का प्रावधान है। नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा की जाएगी। ये एक वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन लिखी हुई है, क्योंकि इसके अंदर जो सदस्यों का स्ट्रक्चर है उसके अंदर भी रिजर्वेशन की व्यवस्था की गई है। उसके तहत राज्य जो महिला आयोग है, राजस्थान राज्य महिला आयोग है, जिसका गठन पंद्रह मई उन्नीस सौ निन्यानवे को हुआ था, मुख्यालय जयपुर रखा गया था, और एक सचिव होगा, ठीक है, एक सेक्रेटरी होगा। तो सदस्यों के अंदर एक तो अनुसूचित जाति का होना चाहिए या जनजाति का होना चाहिए, एक एस सी एस टी का होना चाहिए, शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब में से महिला होनी चाहिए वो भी, ठीक है। एक ओबीसी जाति की महिला होनी चाहिए, अन्य पिछड़ा वर्ग यानी एक ओबीसी जाति की महिला होनी चाहिए, और इनकी नियुक्ति राज्य सरकार करती है। कार्यकाल इनका तीन वर्ष का होता है। राजस्थान राज्य महिला आयोग के प्रथम अध्यक्ष श्रीमती कांता कथूरिया थी, ठीक है। राजस्थान राज्य महिला आयोग के प्रथम अध्यक्ष वो कौन थी? श्रीमती कांता कथूरिया थी। आगे चलते हैं, राजस्थान राज्य महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो श्रीमती रेहाना रियाज चिश्ती। राजस्थान राज्य महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो श्रीमती रेहाना रियाज चिश्ती है, जो राजस्थान राज्य महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष हैं। ये अपना त्यागपत्र किसको दे सकते हैं? तो अध्यक्ष व सदस्य अपना त्यागपत्र राज्य सरकार को सौंपते हैं। जो अध्यक्ष और जो सदस्य हैं वो अपना त्यागपत्र किसको सौंपते हैं? तो ये राज्य सरकार को सौंपते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, पद से हटाना। राज्य सरकार द्वारा तीन बैठक में लगातार अनुपस्थित या दिवालिया असमर्थता होने पर पद से हटाने के लिए शर्त क्या रखी गई है? अगर राज्य मानवाधिकार सॉरी राज्य महिला आयोग की कोई मीटिंग होती है, अगर तीन मीटिंग में लगातार कोई अनुपस्थित रहता है तो उसको हटा सकते हैं। अगर वो दिवालिया हो गया है, असमर्थ हो गया तो उसको हटा सकते हैं। अपनी वार्षिक रिपोर्ट राज्य सरकार को सौंपते हैं। इंपॉर्टेंट अभी सीटी के पेपर में पूछा था, जो महिला आयोग है वो अपनी वार्षिक रिपोर्ट किसको सौंपता है? तो राज्य सरकार को सौंपता है। आगे चलते हैं, आगे क्या है? राजस्थान राज्य लोकायुक्त, ये भी एक इंपॉर्टेंट आयोग है। राजस्थान राज्य लोकायुक्त, राजस्थान राज्य लोकायुक्त और उप लोकायुक्त अधिनियम कब पारित हुआ था? उन्नीस सौ तिहत्तर में पारित हुआ था। आपको ध्यान रखना, राजस्थान लोकायुक्त उप लोकायुक्त अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर में पारित हुआ था और तीन फरवरी उन्नीस सौ तिहत्तर से इसको लागू कर दिया गया था। राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त कौन थे? तो न्यायाधीश I D दुआ प्रथम लोकायुक्त थे। राजस्थान के प्रथम उप लोकायुक्त कौन थे? पीयू मेनन थे, ठीक है। सदस्य और उनकी स्ट्रक्चर कैसी होगी? एक लोकायुक्त होगा और आठ सदस्य होंगे, ठीक है। आगे चलते लोकायुक्त की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाएगी। तीन सदस्यीय चयन समिति की सिफारिश पर, जिसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री होगा, इसका भी अध्यक्ष मुख्यमंत्री, ये भी एक कॉम्प्लिकेटेड है, ध्यान रखना। लोकायुक्त की नियुक्ति राज्यपाल करता है, लेकिन तीन सदस्यीय चयन समिति की सिफारिश पर करता है, जिसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री है। लोकायुक्त की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है, तीन सदस्यीय चयन समिति की सिफारिश पर, जिसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री होगा। यहाँ पर समिति के अंदर एक तो मुख्यमंत्री होगा जो अध्यक्ष होगा, एक विपक्ष का नेता होगा, एक उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होगा। चयन समिति के अंदर जो तीन सदस्यीय चयन समिति होगी उसके अंदर एक तो मुख्यमंत्री होगा जो उसका अध्यक्ष होगा, एक विपक्ष का नेता होगा, एक उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होगा, ठीक है। इसके आगे चलते आगे क्या है, शपथ कौन दिलाता है लोकायुक्त को? तो राज्यपाल द्वारा, राज्यपाल द्वारा प्राधिकृत व्यक्ति के द्वारा, या तो राज्यपाल खुद दिलवा देगा या राज्यपाल किसी को अपॉइंटेड कर देगा कि तू दिलवा दे भाई, तो वो दिलवा देगा। कार्यकाल पांच वर्ष का होगा, त्यागपत्र राज्यपाल को ही देना होगा, वार्षिक रिपोर्ट भी राज्यपाल को देनी होगी।
वर्तमान लोकायुक्त कौन है? तो न्यायमूर्ति प्रताप कृष्ण लोहरा, ठीक है। वर्तमान लोकायुक्त आपसे पूछा जा सकता है, प्रताप कृष्ण लोहरा वर्तमान लोकायुक्त है, ठीक है। लोकायुक्त होने के लिए योग्यता क्या क्या चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। आपको लोकायुक्त बनना है तो आपको उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश या उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना जरूरी है। उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश या उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना आवश्यक है। लाभ का पद धारण नहीं करता, वो किसी भी लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए, संसद के विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए, राजनीतिक दल से जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। आपको लोकायुक्त बनना है तो आपके पास ये चार योग्यताएं अनिवार्य रूप से होनी चाहिए। उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश या उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए, लाभ का पद धारण नहीं किया हुआ होना चाहिए, संसद के विधानमंडल का सदस्य नहीं होना चाहिए, राजनीतिक दल से जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, राजस्थान राज्य सूचना आयोग। सूचना आयोग के बारे में पढ़ते हैं, इंपॉर्टेंट आयोग है राजस्थान राज्य सूचना आयोग। राजस्थान राज्य सूचना आयोग का गठन तेरह अप्रैल दो हज़ार छह को हुआ था। राजस्थान राज्य सूचना आयोग का गठन तेरह अप्रैल दो हज़ार छह को हुआ था, प्रभावी अठारह अप्रैल दो हज़ार छह को हुआ था। राज्य सूचना आयोग का मुख्यालय भी जयपुर है। मोटा मोटे आयोगों के RPSC को छोड़ दे तो बाकी मोटा मोटे आयोगों के जो मुख्यालय वो जयपुर के अंदर ही है। मुख्य सूचना आयुक्त हुए अन्य सूचना आयुक्तों की नियुक्ति राज्यपाल के द्वारा की जाती है, ठीक है। तो मुख्य सूचना आयुक्त और अन्य जो सूचना आयुक्त है उनकी नियुक्ति राज्यपाल करता है। गठन हुआ था तेरह अप्रैल दो हज़ार छह को, प्रभावी हुआ था अठारह अप्रैल दो हज़ार छह को। आगे चलते हैं, आगे क्या है, मुख्य सूचना आयुक्त व अन्य सूचना आयुक्तों की नियुक्ति भी राज्यपाल के द्वारा की जाती है। तीन सदस्यीय चयन समिति की सिफारिश पर जिसका अध्यक्ष मुख्यमंत्री होगा। किसी भी आयोग का आपको अध्यक्ष की जो सिफारिश समिति के अध्यक्ष के बारे में पूछ ले, अगर आपको प्रॉपर नहीं पता हो, टप्पा मारना हो तो मुख्यमंत्री मार देना, ठीक है। आगे चलते हैं, चयन समिति में तीन सदस्य होते हैं, मुख्यमंत्री होते हैं, विधानसभा के प्रतिपक्ष का नेता होता है, मुख्यमंत्री द्वारा मनोनीत एक कैबिनेट का मंत्री होता है। मुख्यमंत्री एक कैबिनेट के मंत्री को मनोनीत करता है। कार्यकाल कितना होगा तो तीन वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु में जो भी पहले होगा वो उनका कार्यकाल होगा। राज्य मुख्य सूचना आयुक्त के सदस्यों को शपथ कौन दिलवाता है तो राज्यपाल दिलवाता है, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना है, मुख्य सूचना आयुक्त व सदस्यों को शपथ राज्यपाल दिलवाता है। मुख्य सूचना आयुक्त व सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं तो राज्यपाल को देते हैं। मुख्य सूचना आयुक्त व सदस्य अपना त्याग पत्र किसको देते हैं, राज्यपाल को देते हैं। कदाचार या असमर्थता के आधार पर पद से हटाया जा सकता है। पद से हटाने की शर्त यही है, कदाचार या असमर्थता हो जाए तो पद से हटाया जा सकता है। किसके द्वारा, राज्यपाल के द्वारा। राजस्थान राज्य सूचना आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे तो एम डी कोरोनी थे, ठीक है। राजस्थान राज्य के जो सूचना आयोग है उसके प्रथम अध्यक्ष एम डी कोरोनी थे। मैं याद रखने का इसको मेरा ट्रिक क्या है, सेल्फ का ट्रिक क्या है, खुद का ट्रिक क्या है, मैं आपको बता देता हूं कि जो बिना सूचना दिए कोरोना आ गया था, तो आपको ध्यान रखना है राजस्थान राज्य सूचना आयोग के प्रथम अध्यक्ष एमडी कोरोनी है, ठीक है। राजस्थान राज्य सूचना आयोग के वर्तमान अध्यक्ष डीबी गुप्ता है। कौन है, डीबी गुप्ता है। तो आपको ध्यान रखना है, इस रोग को गुप्त रोग नहीं बनाना है, तो राजस्थान राज्य सूचना आयोग के वर्तमान अध्यक्ष डीबी गुप्ता है। याद करने की कोशिश करना, जैसे तैसे लिंक किया करो अपने माइंड में। तो ये थे राजस्थान के प्रमुख आयोग। आपको क्लास कैसी लगी comment के माध्यम से बतानी है। क्लास अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना है और ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब करना है। बेल वाला आइकन दबा देना जिससे आपको नोटिफिकेशन और हमें मोटिवेशन मिल जाएगा। आगे आपको किस टॉपिक पे क्लास चाहिए कमेंट बॉक्स में जल्दी से सजेशन दे दो, क्लास मिल जाएगी, ठीक है। ये पीडीएफ चाहिए ये मिलेगी Telegram channel पर। Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel की लिंक दे दूंगा, वहां से आप Telegram channel को ज्वाइन कर लेना। चलिए मिलते हैं फिर किसी नई क्लास के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई जारी रखिए, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखिए। टेक केयर, जय हिंद।